नमस्कार, Nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
भारत की स्वतंत्रता के अमृत महोत्सवी वर्ष में आज गणतंत्र दिवस पर सबसे बड़े ऑनलाइन कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। इस आयोजन में देश भर से 1000 केंद्रों के माध्यम से 1 लाख से भी अधिक नागरिक, बच्चे, वृद्ध, महिला, पुरुष, युवा संगीत में सूर्य नमस्कार की प्रस्तुति करने वाले हैं। पतंजलि योगपीठ के मुख्य केंद्रीय प्रभारी डॉक्टर जयदीप आर्य ने जानकारी देते हुए बताया कि आज शाम 4 बजे योगर्षि स्वामी रामदेव जी महाराज एवं गीता परिवार के संस्थापक स्वामी गोविंद देव गिरी जी महाराज की पावन उपस्थिति में होने वाले इस कार्यक्रम में जूम के 1 लाख सहभागियों के अतिरिक्त अन्य सोशल मीडिया माध्यम से 10 लाख योग प्रेमी इसमें सहभागी होंगे। इस वर्ष 15 अगस्त को भारत को स्वतंत्रता प्राप्ति के 75 वर्ष पूर्ण होने जा रहे हैं। इस अवसर पर केंद्र सरकार ने पूरे देश में यह पूरा वर्ष आज़ादी का अमृत महोत्सव के रूप में मनाने का निर्णय लिया है। इसी के अंतर्गत गीता परिवार, क्रीड़ा भारती, पतंजलि योगपीठ, हार्टफुलनेस इंस्टीट्यूट तथा राष्ट्रीय योगासन स्पोर्ट्स फेडरेशन, इन 5 संस्थाओं ने संयुक्त रूप से 75 करोड़ सूर्य नमस्कार अभियान के साथ एक नया विश्व कीर्तिमान स्थापित करने का संकल्प लिया है। ट्रकर्स यूनिटी अध्यक्ष कुक्कू मारवा के नेतृत्व में बड़ी संख्या में ट्रांसपोर्टरों की मौजूदगी में मारवा के ऑफिस में बैठक हुई। बैठक में कुक्कू मारवा और उपाध्यक्ष गुरुदयाल सिंह पड्डा ने पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत से नो एंट्री नियम के बारे में चर्चा की और उन्हें ज्ञापन सौंपा। कुक्कू मारवा ने कहा कि इस बारे में 15 से 20 वर्षों से मांग की जा रही है, पर कोई भी मंत्री, सांसद या विधायक मसले पर ध्यान नहीं दे रहा है। सरकार को ट्रांसपोर्टरों की सुविधा के लिए प्लाजा का निर्माण करना चाहिए, जिसमें lodging, boarding, parking, restaurant, dispensary, warehouse के साथ-साथ गाड़ियों के रखरखाव की भी व्यवस्था हो। प्रशासन को इस प्लाजा में 24 घंटे में हर गाड़ी वाले से 100 रुपये शुल्क लेना चाहिए। इससे ट्रांसपोर्ट प्लाजा के साथ-साथ मनपा प्रशासन को भी करोड़ों रुपए की आय मिलेगी। आज शहर में रोजाना 4 से 5 हजार गाड़ियां हर राज्य से आती जाती रहती है। इसी तरह की सुविधा होने पर शहर के चारों नाकों के पास रोड पर खड़े रहने वाले ट्रकों की लाइनें नहीं लगेंगी और दुर्घटना होने का भय भी नहीं होगा, नहीं ट्रैफिक की समस्या होगी। रायसोनी समूह के एसजीआर नॉलेज फाउंडेशन द्वारा श्री नित्यानंद चरणदास जी का उनके द्वारा लिखी किताब आइकॉन ऑफ ग्रेस पर संगीता वर्मा से 28 जनवरी को परिसंवाद का आयोजन ऑनलाइन पद्धति द्वारा किया गया है। नित्यानंद चरणदास जी श्री राधा गोपीनाथ मंदिर इस्कॉन चौपाटी मुंबई में पुजारी के तौर पर कार्यरत है तथा वे वर्तमान शहरी परिस्थिति को ध्यान में रखकर लोगों को एक उद्दिष्टपूर्ण व संतोषपूर्ण जीवन जीने हेतु मार्गदर्शन करते हैं। डॉक्टर मंजीरी प्रभु द्वारा writing books that children read द्वारा लिखी गई किताब पर दीपांकर मुखर्जी के साथ परिसंवाद 29 जनवरी को आयोजित किया गया है। डॉक्टर मंजीरी प्रभु संचारण विज्ञान में आचार्य पदवी प्राप्त है तथा वे स्वतंत्र फिल्म निर्माण भी करती है। वे एक लेखिका है तथा पंद्रह किताबें लिख चुकी है। वे पूना अंतर्राष्ट्रीय साहित्य समारोह की संस्थापक तथा संचालक भी है। वे अब तक 200 से अधिक बच्चों के टेलीविज़न कार्यक्रम का निर्देशन कर चुकी है। वे इंस्पिरेशनल वुमन ऑफ महाराष्ट्र तथा most admired leader of Maharashtra पुरस्कारों से भी सम्मानित की जा चुकी है। इच्छुक को इस कार्यक्रम का लाभ प्राप्त करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में सहभागी होने का आह्वान आयोजकों ने किया है। आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur द्वारा गणतंत्र दिवस समारोह के उपलक्ष्य में 23 से 26 जनवरी तक S C Z C C Nagpur परिसर में विविध कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। गणतंत्र दिवस समारोह के तृतीय दिवस 25 जनवरी के कार्यक्रम का उद्घाटन निदेशक डॉक्टर दीपक खिरवड़कर, उपनिदेशक गौरी मराठे, प्रफुल्ल माटेगांवकर, सहायक संचालक गोपाल बेतावार एवं आस्थापन अधिकारी श्रीकांत देसाई ने दीप प्रज्वलन कर किया। समारोह के तृतीय दिन ये हिंदुस्तान मेरा देशभक्ति गीतों के कार्यक्रम की प्रस्तुति हुई। इस प्रस्तुति का प्रारंभ जहां डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा इस सुंदर गीत से हुआ। इसके पश्चात हे हुतात्म्यांनो तुम्हाला चिट्ठी आई है, शूर आम्ही सरदार, अनाम वीरा, सारे जहां ने देखा, ये देश है वीर जवानों का, ए मेरे प्यारे वतन, कर चले हम फिदा, जिस तरह से है जाना आदि गीतों की सुमधुर प्रस्तुति दी गई। कार्यक्रम का समापन ए मेरे वतन के लोगों इस गीत की प्रस्तुति से हुआ। इस कार्यक्रम की प्रस्तुति प्रफुल्ल माटेगांवकर एवं सहकारियों द्वारा दी गई। कार्यक्रम का संचालन एवं धन्यवाद ज्ञापन प्रफुल्ल माटेगांवकर द्वारा किया गया। इस कार्यक्रम में गायक कलाकारों में प्रसन्न जोशी, सारंग जोशी, यामिनी पायघन का समावेश था। कोसिया चेयरमैन सीए जुल्फेश शाह के नेतृत्व में कोसिया प्रतिनिधिमंडल ने डालमिया सीमेंट भारत लिमिटेड के कार्यकारी निदेशक हकीमुद्दीन अली को मुरली सीमेंट के अधिग्रहण से 15 महीने के रिकॉर्ड समय में चंद्रपुर जिले में सीमेंट प्लांट को चालू करने के लिए बधाई देते हुए सत्कार किया। डालमिया सीमेंट भारत का तीसरा सबसे बड़ा सीमेंट उत्पादक बन गया है। कोसिया के पदाधिकारियों ने कच्चे माल की उपलब्धता, रोजगार सृजन, गुणवत्ता प्रमाणन, मूल्य निर्धारण, मांग आपूर्ति अंतर, पर्यावरणीय मुद्दों आदि से संबंधित विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की। अली ने कहा कि डालमिया सीमेंट अपने बेहतरीन क्वालिटी के लिए प्रतिबद्ध है। ईवीएस स्वच्छ और हरा लाभदायक और टिकाऊ है और डालमिया भारत पिछले दशक में अपने कार्बन पदचिन्ह को 22 प्रतिशत तक कम करने में सक्षम रहा। उन्होंने आगे कहा कि डालमिया सीमेंट चंद्रपुर जिले के स्थानीय लोगों को रोजगार दिलाने के लिए प्रतिबद्ध है, क्योंकि विदर्भ क्षेत्र में नौकरी के अवसर दिलाना और औद्योगिक विकास कंपनी की जिम्मेदारी है। उन्होंने प्रतिनिधिमंडल के साथ सीमेंट प्रकार के साधारण पोर्टलैंड सीमेंट और पोर्टलैंड पॉजोलाना सीमेंट और प्रासंगिक मुद्दों के फायदे और नुकसान के बारे में भी विस्तारपूर्वक चर्चा की। अली ने उम्मीद जताई कि आने वाले समय में भी कंपनी कामयाबी की बुलंदियों तक जरूर पहुंचेगी।
महिला सशक्तिकरण के लिए बेटियों को पढ़ाना हर परिवार का स्वभाव होना चाहिए। बेटियों को उनका वास्तविक स्थान प्राप्त हो, इसके लिए समाज की मनोवृत्ति में बदलाव की आवश्यकता है। यह विचार महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने व्यक्त किए। प्रोफेसर शुक्ल विश्वविद्यालय में राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर सशक्त बेटियां सशक्त समाज विषय पर आयोजित ऑनलाइन विशेष व्याख्यान में अध्यक्षीय उद्बोधन दे रहे थे। इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर की कुलपति प्रोफेसर नीलिमा गुप्ता तथा विशेष वक्ता के रूप में मुंबई विश्वविद्यालय की प्रोफेसर नमिता निम्बालकर ने संबोधित किया। कुलपति प्रोफेसर शुक्ल ने कहा कि ज्ञात इतिहास बताता है कि माया संस्कृति और सारस्वत सभ्यता में परिवार ही केंद्र में रहा है। बालिकाओं को सशक्त बनाने के लिए हमें समाज के सभी घटकों को सशक्त बनाना चाहिए। उन्होंने भारत में भी स्त्री अधिकारिता आंदोलन का इतिहास और समाज की मानसिकता का जिक्र करते हुए कहा कि स्त्रियों के प्रति समाज की मनोवृत्ति को समाप्त करने के लिए सत्ता नहीं, अपितु समाज को ही आगे आना पड़ेगा। गांधी जी के परिवार निर्माण के प्रयोगों को नए सिरे से लागू करने की दिशा में विश्वविद्यालय प्रतिबद्ध है। महर्षि नाथूबाबा धाम व खदान प्राइमरी स्कूल परिसर में महर्षि नाथूबाबा जयंती के एवं सुभाष चंद्र बोस के 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में चित्रकला स्पर्धा का उत्साह के साथ आयोजन किया गया, जिसमें कुल 70 बच्चों ने सहभाग लिया। इस प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार गौरव गोपाल गौर, द्वितीय पुरस्कार कृष्णा दिनेश गौर ने प्राप्त किया। कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए भोई समाज पंच कमेटी के पूर्वाध्यक्ष किशोर करतार, अध्यक्ष नंदकिशोर गौर, सचिव प्रोफेसर राहुल गौर, कोषाध्यक्ष मनीष महेशलाल बाथो, कार्यकारिणी महिला सदस्य नूतन गंगोत्री, सदस्य कलाराम लाल नायक ने अथक प्रयास किए। Haryana city gas distribution company की ओर से शहर में गैस पीएनजी पाइपलाइन डालने के लिए अगले माह सर्वे किया जाएगा। कंपनी को शहर में पाइपलाइन के जरिए गैस आपूर्ति करने का ठेका मिला है। इस कंपनी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी राहुल चोपड़ा ने बातचीत के दौरान कहा कि सभी कार्य योजना के मुताबिक होने पर Nagpur के नागरिकों को जून 2023 से पाइपलाइन के जरिए गैस मिल सकेगी। उन्होंने कहा कि सर्वे के पहले चरण में गैस पाइपलाइन का मार्ग तय किया जाएगा। इसके बाद दूसरे चरण में विभिन्न सरकारी प्राधिकरणों की अनुमति ली जाएगी। पाइपलाइन डालने का काम पूरा होने के बाद गैस अथॉरिटी ऑफ इंडिया से गैस आपूर्ति का कनेक्शन मांगा जाएगा। उसके बाद नागरिकों को प्रत्यक्ष गैस आपूर्ति शुरू होगी। गैस अथॉरिटी ट्रंक लाइन बुटीबोरी में है। कंपनी वह लाइन शहर तक बढ़ाने का प्रयास करेगी। इस प्रकल्प पर कंपनी अगले 10 साल में दो से ढाई हजार करोड़ रुपए का निवेश करेगी। घरेलू, कमर्शियल व औद्योगिक उपयोग के लिए पीएनजी व वाहनों के लिए सीएनजी की आपूर्ति की जाएगी। एलपीजी की तुलना में पीएनजी के कई फायदे हैं। पीएनजी हवा की तुलना में हल्की है और एलपीजी भारी है।
नई कॉलोनी सर्वोदय लक्ष्मी अपार्टमेंट में जीवन का मर्म पत्रिका का विमोचन राष्ट्रीय वरिष्ठ उपाध्यक्ष तथा प्रदेश अध्यक्ष महाराष्ट्र वैश्य एकता परिषद रामकृष्ण गुप्ता द्वारा किया गया। इस अवसर पर मान्यवरों ने कहा कि उनके द्वारा रचित पत्रिका काफ़ी प्रशंसनीय है। मनुष्य जीवन में कई नई समस्याएं आती है और इन समस्याओं से जूझते हुए विजय प्राप्ति किस तरह से हो सकती है, यह जीवन का मर्म पुस्तिका में विस्तार से दिया गया है। इस आशय के विचार रामकृष्ण गुप्ता ने व्यक्त किए। उन्होंने कहा कि जुगल किशोर गुप्ता ने बड़ी लगन तथा मेहनत से पत्रिका का संपादन किया है। समाज के प्रत्येक महानुभावों ने अपने ऊपर आए आरोपों का सामना करना, नेकी भलाई करने से ही आत्मसंतुष्टि होती है और यही सच्चा धन है। ईश्वर का आशीर्वाद और आपका कर्म जीवन का आधार होना चाहिए, न कि हमें भाग्य की चिंता करनी चाहिए। कमजोर आत्मा बुजदिल कहलाती है, इसलिए सदैव हिम्मत वाले बने। जीवन के मर्म पत्रिका में राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित संदेश में कहा गया है कि जिस कुल जाति के देश के बच्चे दे सकते हैं निज बलिदान, उनका वर्तमान कुछ भी हो, भविष्य है महान। केंद्र सरकार की उज्ज्वला गैस योजना के बुरी तरह फेल हो जाने का आरोप लगाते हुए शहर महिला कांग्रेस ने संविधान चौक पर विरोध प्रदर्शन किया। साथ ही आरोप लगाया गया कि भाजपा सरकार के कार्यकाल में बेरोजगारी और महंगाई लगातार बढ़ती ही जा रही है। लोगों के हाथों से रोजगार छीन गया है। शहर अध्यक्ष नैश नुसरत अली के नेतृत्व में बड़ी संख्या में कांग्रेस सदस्य इस आंदोलन में शामिल हुई। गैस के सिलेंडर साथ लेकर जमकर नारेबाजी की गई। आंदोलनकारियों ने यह आरोप लगाया कि सरकार ने गरीब महिलाओं को उज्ज्वला गैस के सिलेंडर देकर वाहवाही लूटी, लेकिन अब भी कई लाभार्थियों को सिलेंडर नहीं मिल पाया है। आंदोलनकारियों ने देश की बेटियों के सम्मान में महिला कांग्रेस मैदान में वाह मोदी तेरा खेल, उज्ज्वला गैस योजना हो गई फेल के नारे भी लगाए गए। आंदोलन में रीचा जैन, कांता पराते, छाया निमसरकार, विजया धोटे, नंदा देशमुख, आशा राउत, गीता जलगांवकर, रेखा काटोले, पूजा देशमुख, कल्पना द्रोणकर, वर्षा गुजर, रोशनी निखारे, अंजना मडावी, लीना कटारे, डायना लिंगे, रेशमा नंदागौली, मंदा आतकरे, मीनाक्षी गतफने, अनिता ठेंगरे, कविता टेंभुर्णी, कविता हिंगणकर, संगीता टेंभुर्णे, मंजू चाचेरकर सहित बड़ी संख्या में महिला कांग्रेस सदस्याएं शामिल हुई।
आज हम सभी गणतंत्र दिवस मना रहे हैं। हमारे राष्ट्रीय त्योहार के दिन हमारे इर्द गिर्द रास्तों पर, गलियों, पार्क, सार्वजनिक स्थानों पर कागज, प्लास्टिक से बना हुआ हमारा राष्ट्रीय ध्वज शहर के कुछ गैर जिम्मेदार लोग नीचे फेंक देते हैं, जिस पर से कई गाड़ियां और साइकिल आती जाती है या तो कुछ झंडे कचरे के मलबे में समा जाते हैं।
ऐसे सभी नीचे गिरे हुए कागज, प्लास्टिक के राष्ट्रध्वजों को सारंग कल्चरल फाउंडेशन द्वारा सम्मानपूर्वक उठाया जाएगा। ये जानकारी फाउंडेशन के संस्थापक अध्यक्ष सारंग ढोक ने दी है। ढोक ने आगे बताया कि ये हमारे लिए बेहद शर्मसार कर देने वाली बात है कि हमारे देश में हमारा ही राष्ट्रीय ध्वज अक्सर नीचे पड़ा हुआ पाया जाता है। आज हमें इस बात की जानकारी होनी चाहिए कि आज भारत देश में विदेशों से कई पर्यटक घूमने आते हैं और वे लोग हमारे राष्ट्रध्वज की ये परिस्थिति देखेंगे तो वे हमारे बारे में क्या सोचेंगे और आने वाली पीढ़ी पर इसका क्या असर रहेगा। साथ ही 26 जनवरी नवयुवकों के लिए सिर्फ छुट्टी का दिन बनकर रह गया है। हमारे इस अभियान द्वारा हम सभी के दिलों में राष्ट्रध्वज के सम्मान हेतु भावना निर्माण करने का प्रयास करेंगे। महावितरण ने Nagpur शहर में बिजली बिल बकाया राशि की वसूली के लिए एक जोरदार अभियान शुरू कर दिया है। 25 जनवरी को चलाए गए इस अभियान में 27 ग्राहकों ने नौ लाख दस हजार रुपए के बिजली बिल का भुगतान किया है। इसी बीच पिछले सप्ताह बिनाकी अनुमंडल में चलाए गए अभियान में 12 ग्राहकों ने एक लाख अठारह हजार रुपए के बकाया बिजली बिल का भुगतान किया है। साथ ही बिजली चोरी के मामले में 14 उपभोक्ताओं के खिलाफ कार्रवाई की गई, किंतु उनके खिलाफ क्या कार्रवाई की गई ये पता नहीं चल पाया है। Nagpur रेंज के प्रादेशिक संचालक सुहास रंगारी और मुख्य अभियंता दिलीप दोड़के ने मंगलवार को शिवाजीनगर, सिरसपेट, मॉडल मिल चौक, मंगलवारी, बाबुलबन, हिवरीनगर का दौरा किया। इस दौरान 27 ग्राहकों ने उच्चाधिकारियों के सामने नौ लाख दस हजार रुपए के बिजली बिल का भुगतान किया। क्षेत्रीय निदेशक सुहास रंगारी ने ग्राहकों से चर्चा की। इस दौरान प्रादेशिक संचालक सुहास रंगारी ने ग्राहकों से अपने नियमित बिजली बिलों का भुगतान करने और महावितरण के साथ सहयोग करने की अपील की है। इसी बीच पिछले सप्ताह बिनाकी उप विभाग में चलाए गए बकाया वसूली अभियान में 12 ग्राहकों ने एक लाख अठारह हजार रुपए का भुगतान किया। कपिल नगर पुलिस थाने के समता नगर परिसर में सोमवार रात को 6 से 7 असामाजिक तत्वों ने एक राजनीतिक पार्टी के कार्यकर्ता के घर पर पत्थरबाजी की और साथ ही उनके घर के सामने खड़ी कार के कांच भी फोड़ दिए। आरोपियों की ये सारी करतूत परिसर में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई, जिसके आधार पर स्थानीय पुलिस टुकड़ी ने इस मामले में शामिल दो आरोपियों को भी गिरफ्तार किया है। दरअसल सोमवार को ही समता नगर परिसर में Nagpur महानगर पालिका द्वारा अवैध अतिक्रमण के खिलाफ बड़े पैमाने पर कार्रवाई की गई थी। इन सभी आरोपियों को आशंका थी कि इस राजनीतिक पार्टी के पदाधिकारी के कहने पर ही मनपा के बुलडोजरों ने इस कार्रवाई को अंजाम दिया है। पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार 31 वर्षीय नितिन माणिकराव सोलंके समता नगर निवासी एक राजनीतिक पार्टी के पदाधिकारी है। सोमवार रात को वे अपने परिजनों के साथ घर में भोजन करने के बाद सोने की तैयारी कर रहे थे। तभी 6 से 7 असामाजिक प्रवृत्ति के युवकों ने उनके घर के आगे खड़ी उनकी दुपहिया गाड़ी पर पत्थर मारकर कांच फोड़ दिए और साथ ही गाली गलौज करते हुए उनके घर में भी पत्थरबाजी की।
हर वर्ष केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा शौर्य और उल्लेखनीय सेवा देने वाले पुलिसकर्मियों को राष्ट्रपति पुलिस पदक से सम्मानित किया जाता है और इस वर्ष राज्य के 40 पुलिस अधिकारी और कर्मचारियों को पदक जारी किया गया है, जिसमें शहर में कार्यरत स्टेट सीआईडी के superintendent of police Vidyashankar Mishra, city police की विशेष शाखा में कार्यरत sub inspector Rashtrapal Sawaithul, SRPF group चार के प्रमोद लोखंडे और ईओडब्ल्यू में कार्यरत एएसआई सुरेश वानखेड़े का समावेश है। वर्ष उन्नीस बैच में सामान्य सेवा के तहत उपनिरीक्षक पद पर मिश्रा को पहली नियुक्ति मिली थी। 29 वर्ष की सेवा में उन्होंने bomb detection and disposal squad, anti corruption bureau, ATS और सीआईडी जैसी संस्थाओं में काम किया है। कई बड़े मामलों की सफलतापूर्वक जांच में उनकी अहम भूमिका रही है। उनकी उल्लेखनीय सेवा के लिए राष्ट्रपति पदक के लिए चयन किया गया है। एसआरपीएफ ग्रुप चार में कार्यरत deputy superintendent of police Lokhande ने वर्ष 2010 में नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में बेहतरीन कार्य किया है। राज्य और राष्ट्रीय स्तर के 28 ट्रेनिंग पूर्ण कर चुके लोखंडे को विभाग द्वारा 648 रिवॉर्ड दिए जा चुके हैं। वर्ष 2010 में उन्हें आंतरिक सुरक्षा पदक से सम्मानित किया गया था। Nagpur महानगर पालिका में मंगलवार को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया गया। महाराष्ट्र राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने इस दिन को मनाने का निर्देश दिया था। Nagpur महानगर पालिका द्वारा हर जोनल कार्यालय में राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया गया। मुख्य कार्यक्रम निगम मुख्यालय के पंजाबराव देशमुख स्थायी समिति हॉल में आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में महापौर दयाशंकर तिवारी, मनपा आयुक्त राधाकृष्णन भी, सत्तारूढ़ दल के नेता अविनाश ठाकरे, नेता प्रतिपक्ष तानाजी वनवे, पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा मुख्य रूप से उपस्थित थे। साथ ही मनपा के सभी नगर सेवक, मुख्य अधिकारी भी ऑनलाइन माध्यम से इस कार्यक्रम से जुड़े हुए थे। इनमें उपमहापौर मनीषा धावड़े और स्थायी समिति के अध्यक्ष प्रकाश भोयर भी शामिल थे। कार्यक्रम का आयोजन कोरोना प्रोटोकॉल के अनुसार किया गया। भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को हुई थी। आयोग के स्थापना दिवस को 2011 से राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाने का मुख्य उद्देश्य मतदाताओं, विशेषकर नए मतदाताओं को मतदाता सूची में अपना नाम दर्ज कराने और अपने नाम आसानी से दर्ज कराने के लिए प्रोत्साहित करना है। महापौर दयाशंकर तिवारी ने उपस्थित सभी गणमान्य व्यक्तियों को राष्ट्रीय मतदाता दिवस का संकल्प दिलाया। Nagpur के श्रीनभ मौजेश अग्रवाल को किशोर अनुसंधान क्षेत्र में उनकी अभूतपूर्व उपलब्धियों के लिए सोमवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया। महापौर दयाशंकर तिवारी ने श्रीनभ मौजेश अग्रवाल के घर जाकर उन्हें इस उपलब्धि पर बधाई दी और आशीर्वाद दिया। इस अवसर पर शिक्षण समिति सभापति दिलीप दिवे, वरिष्ठ नगर सेवक सुनील अग्रवाल, मनपा के स्वास्थ्य समिति के उपसभापति विक्रम ग्वालवंशी, नगर सेवक प्रमोद कौरती के साथ श्रीनभ अग्रवाल के परिजन उपस्थित थे। केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा ये पुरस्कार किशोरों को दिया जाने वाला सर्वोच्च नागरिक सम्मान है।
दरअसल ये पुरस्कार हर साल दिया जाता है। इस वर्ष ये पुरस्कार 2020-21 और 2021-22 इन दो वर्षों के लिए एक साथ ही दिया गया है। कोरोना महामारी के चलते लागू प्रतिबंधों की वजह से पिछले साल ये पुरस्कार नहीं दिए जा सके। श्रीनभ को ये पुरस्कार वर्ष 2020-21 के लिए मिला है। ये पुरस्कार विभिन्न क्षेत्रों में अभिनव प्रयोग करने वाले बच्चों को सम्मानित करने के लिए दिया जाता है। सोमवार को केंद्रीय महिला एवं बाल कल्याण मंत्री स्मृति ईरानी तथा अन्य मान्यवरों की उपस्थिति में श्रीनभ को ये पुरस्कार ऑनलाइन माध्यम से प्रदान किया गया था। हाल ही में होटल एलबी सदर में जेसीआई Nagpur शक्ति का तीसरा भव्य स्थापना दिवस धूमधाम से मनाया गया। इस अवसर पर पुरस्कार वितरण समारोह का भी आयोजन किया गया। मुख्य अतिथि के रूप में एसबी एक्साइज सुरेंद्र मानप्रिया को आमंत्रित किया गया था। जेसी जावेद राणा ने की नोट स्पीकर के रूप में सबका संबोधन किया और कार्यक्रम में मौजूद सदस्यों का मनोबल बढ़ाया। बार काउंसिल के अध्यक्ष एडवोकेट कमल सतूजा विशेष अतिथि के रूप में मौजूद थे। Zonal vice president doctor Deepika Chandok ने इंस्टॉलेशन ऑफिसर के रूप में 26 नवनियुक्त कार्यकारिणी सदस्यों को शपथ दिलवाई। जेसीआई Nagpur शक्ति के संस्थापक डॉक्टर राकेश डकाहा ने कार्यक्रम का संचालन किया। पोस्ट प्रेसिडेंट जेसी रातू डाकाहा के हाथों वर्ष 2022 का नए अध्यक्ष जेसी अजय तिवारी ने शपथ लेकर जेसीआई Nagpur शक्ति को नई ऊंचाइयों तक पहुंचाने का आश्वासन दिया। सचिव डॉक्टर यश अग्रवाल ने सभी का आभार माना। जेसीआई Nagpur शक्ति की नई कार्यकारिणी समिति में JC Sapna Panchalwar, JC Swati Gurnani, JC doctor Alka Jain, JC doctor Ankita Agarwal, JC Sakshi Maske, JC Nishi Agarwal, JC Sujit Hirulkar आदि सदस्यों तथा पदाधिकारियों का समावेश है। 25 जनवरी को भारत में राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है। दरअसल इसका उद्देश्य देश में चुनावों में मतदान करने के लिए लोगों को बड़ी संख्या में भाग लेने के लिए प्रेरित करना है। ये जानकारी प्राचार्य गणेश राव शेम्बेकर द्वारा राष्ट्रीय मतदान दिवस के अवसर पर दी गई। राष्ट्रीय मतदाता दिवस पर कोंढाली के लखोटिया भुतड़ा हाईस्कूल तथा कनिष्ठ महाविद्यालय में प्राचार्य गणेश राव शेम्बेकर की अध्यक्षता में उप प्रधानाचार्य शालिनी इंगले, वरिष्ठ पर्यवेक्षक सुधीर बूटे, डॉक्टर निरंजन अंजनकर, विभाग प्रमुख कैलाश थूल, संजय आगरकर, संगीता देशमुख के प्रमुख उपस्थिति में राष्ट्रीय मतदाता दिवस का आयोजन कर देश के भावी मतदाताओं को मतदान का महत्व समझाया गया तथा इस अवसर पर संस्कृति धर्म में प्राची दार्वेकर ने इस देश के उज्जवल भविष्य तथा राष्ट्र निर्माण के लिए शत प्रतिशत मतदान की आवश्यकता पर भाषण दिया। साथ ही रंगोली के माध्यम से मतदान का महत्व, बेहतर और सुचारू चुनाव प्रक्रिया पर निबंध स्पर्धा का आयोजन किया गया। तमाम प्रतियोगिताओं में मयूरी ठवले तथा रेणुका कलसे का बेहतरीन प्रदर्शन रहा। कोविड 19 के दिशा निर्देशों का पालन करते हुए कार्यक्रम के आयोजन में हरीश राठी, अमोल काले, विनायक शेलके ने अहम भूमिका निभाई। कार्यक्रम का संचालन हरीश राठी ने किया तथा सुधीर बूटे ने आभार माना।
हिंदू हृदय सम्राट बाला साहेब ठाकरे की जयंती के अवसर पर वरिष्ठ शिवसेना पदाधिकारी उत्तम कापसे ने बाला साहेब ठाकरे की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया और इस अवसर पर सावनेर शहर में जरूरतमंदों में मास्क और अत्यावश्यक सामग्रियों का वितरण किया गया। प्रतिवर्ष बाला साहेब ठाकरे का जन्मदिन बड़े ही हर्षोल्लास से मनाया जाता था, जिसमें रक्तदान, अन्नदान, जरूरतमंदों को मदद, वृद्धाश्रम में भोजन दान, भेंट वस्तु आदि वितरित किए जाते थे। लेकिन इस साल कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर के मद्देनजर कार्यक्रम का आयोजन सादगी से कोविड 19 प्रोटोकॉल का पालन करते हुए किया गया। सावनेर शिवसेना कार्यालय में वरिष्ठ शिवसैनिक उत्तम कापसे, तिलक बाबू माहेश्वरी, युवा सेना जिला उपाध्यक्ष प्रफुल्ल कापसे, पूर्व नगर सेवक सुभाष मछले आदि की प्रमुख उपस्थिति में बाला साहेब ठाकरे के योगदान को याद किया गया। उपस्थित शिवसैनिक तथा युवा सेना के कार्यकर्ताओं ने जरूरतमंदों में सैकड़ों मास्क और अत्यावश्यक सामग्री के किट वितरित किए। बढ़ते कोरोना संक्रमण के मद्देनजर मास्क ही एकमात्र ढाल है, ये संदेश दिया गया। इस अवसर पर डॉक्टर प्रशांत भगत, दिनेश पंकज, प्रशांत कामोने सहित शिवसेना तथा युवा सेना के पदाधिकारी एवं कार्यकर्तागण उपस्थित थे। सालों से चलते आ रहा वाड़ी अमरावती राजमार्ग पर दुकानदारों का अतिक्रमण हटाने से सौ से ज्यादा दुकानदार बेरोजगार हुए हैं। उनके परिवार पर भूखमरी की नौबत आ गई है। हाल ही में मंत्री सुनील केदार को जिला परिषद सदस्य कुंदा राउत, युवक कांग्रेस हिंगना विधानसभा अध्यक्ष अश्विन बैस, पंकज फलके के नेतृत्व में दुकानदारों के एक प्रतिनिधि मंडल ने ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में ये मांग की गई है कि कोरोना काल होने से फिलहाल अतिक्रमण न हटाए, अतिक्रमण हटाना ही है तो पहले दुकानदारों को वैकल्पिक जगह उपलब्ध कराए। इस मामले को गंभीरता से लेकर मंत्री सुनील केदार ने तुरंत डीसीपी लोहित मतानी से फोन पर बात कर दुकानदारों से मिलकर मामले को शांत करने को कहा। मंगलवार को बैस के साथ सभी दुकानदार डीसीपी लोहित मतानी से वाड़ी में मिले, लेकिन मतानी ने मामले की संवेदनशीलता के मद्देनजर इसे सुलझाने का दायित्व पुलिस आयुक्त मितेश कुमार को लेने का आग्रह किया। उन्होंने कहा कि तमाम अतिक्रमण पुलिस आयुक्त के आदेश पर हटाए गए हैं, अतः कार्रवाई रोकने के लिए भी वही आदेश देंगे। नगर परिषद के आला अधिकारियों से मिलकर दूसरी जगह देख लेने की सलाह भी डीसीपी मतानी ने दुकानदारों के प्रतिनिधिमंडल को दी।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।